हम इंडियंस के लिए dalchawal तो दुनिया का बेस्ट खाना होता है। तो चलिए आज आपको बताती हूँ कि काली मसूर की दाल इजी और टेस्टी कैसे बनाते हैं। सबसे पहले मैंने पाव किलो जो है वो काली मसूर की दाल ले ली है, उसे खूब अच्छी तरीके से दो तीन बार धो लिया है और उसे भिगो के 15 से 20 मिनट तक रख दिया है। भिगोने के लिए देख सकते हैं पानी उससे थोड़ा ऊपर ही रखा है ताकि ये दाल थोड़ा पानी सोख के आराम से गल सके। और फिर ये सारे मसाले इकट्ठे कर लिए हैं, जिसमें हरी मिर्च ली है चार, जिसको आधा आधा कर लिया है, एक तेज़पत्ता लिया है, थोड़ी सी जो है वो जवित्री ली है और फिर उसके बाद चार लौंग ली है, दो हरी इलायची ली है, एक काली इलायची ली है, छोटा सा स्टार का एक टुकड़ा लिया है और छोटी सी दालचीनी की लकड़ी के एक टुकड़े लिए हैं। फिर ये लिया है एक खटाई, जिसे हम खटाई कहते हैं, सूखा हुआ आम होता है ये, जिसे हम खटाई कहते हैं। अगर आपके पास ये ना हो, सूखे हुए आम में मतलब इसमें मसाला मिला हुआ होता है, पहले भी मैं आपको दिखा चुकी हूँ। अगर आपके पास ये ना हो तो आप जो है टमाटर एक और एक्स्ट्रा ले सकते हैं। फिर ले लीजिए आधी प्याज और आधी प्याज के बाद अब हम ले लेंगे जीरा। जीरा जो है एक छोटे चम्मच से आप जीरा ले लेंगे और ये एक टमाटर जो है वो इस तरीके से स्लाइस में काट लिया था। अब आपको एक कुकर ले लेना है। कुकर में ये दाल को पानी फेंक कर दाल को जो है वो कुकर में डाल देना है और ये सारे मसाले थे वो हम एक एक कर कर इस दाल में डाल देंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं दाल में डाल चुकी हूँ। अब मैं डाल रही हूँ टमाटर। टमाटर आप दो ले सकते हैं अगर आपके पास खटाई ना हो। तेज़पत्ता, मिर्ची गई इसमें, जवेत्री गई इसमें, लौंग गई, दो हरी इलायची, एक काली इलायची, उसके बाद स्टार, उसके बाद दालचीनी की लकड़ी, उसके बाद खटाई और उसके बाद जीरा, उसके बाद प्याज। ये सब होने के बाद अब हम इसमें डेढ़ चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे और फिर उसके बाद हम इसमें एक बड़ा चम्मच भरकर तेल डालेंगे और फिर हम इसमें पाउडर डालेंगे, यानी एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आप नमक डाल सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से। फिर अब इसमें बहुत सारा हम पानी डालेंगे। बहुत सारा पानी इसलिए, भले हमने दाल भिगो के रखी थी, फिर भी ये दाल जो है पकने के थोड़ी देर बाद पूरी सूख जाती है, बहुत ज़्यादा पानी जो है वो खींच लेती है। तो आपको यह देख रहे हैं दाल के कम से कम दो से तीन इंच ऊपर पानी डालना है। फिर भी अगर खोलने के बाद आपको पानी जो है वो कम लगे, दाल सूखी लगे, तो आप गर्म पानी करके इसमें ऐड कर सकते हैं। देखिए मैंने और पानी डाला, चलाने के बाद मुझे ऐसा लगा कि कम है। फिर ये जो ढक्कन है वो बंद करके तीन से चार आपको सीटी ले लेना है और देखिए खुलने के बाद ये दाल जो है एकदम अच्छी तरीके से गल चुकी है और बहुत अच्छी तरीके से तैयार हो गई है।
अब हम इसमें और भी चीज़ें डालेंगे, लेकिन उसके पहले चम्मच की मदद से आप दाल को जो है वो थोड़ा-थोड़ा, अगर आप चाहते हैं वो और ज़्यादा पिस जाए तो आप चम्मच की मदद से थोड़ा इसे ऐसे घोट लेंगे, जैसे कि मैं वीडियो में कर रही हूँ। फिर उसके बाद आधी प्याज जो है वो मैंने लाल कर ली थी एक बड़े चम्मच तेल में और वो इसमें डाल दिया बरिस्ता टाइप, और फिर उसको भी चला लिया। फिर उसके बाद एक चम्मच आप इसमें भुना हुआ जीरा, भुनी हुई साबुत धनिया और भुना हुआ सूखी लाल मिर्च जो है वो भून के तीनों पीस के इसमें एक चम्मच डाल दिया। याद रखना है जब आप इसे भूनेंगे, ये पहले भी मैं आपको बहुत सारे वीडियो में दिखा चुकी हूँ, जो रेशो है वो लाल मिर्च का ज़्यादा होता है, दुगना होता है, और धनिया और जीरे का थोड़ा कम होता है। लास्ट में इसमें हमने डाल दी बहुत सारी बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती और इसे अच्छी तरीके से चला दिया। ये जो हमारी काली मसूर की दाल है वो बहुत ही टेस्टी रेडी हो चुकी है।
अब कर लेते हैं इसकी प्लेटिंग। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो Epicure tales को लाइक करिए, शेयर करिए, SCRIBE करिए, Instagram पे फॉलो करिए। और देखिए ये जो हमारी प्लेटिंग हो चुकी है ये खाने के लिए रेडी है, पर इसके साथ हम हरी मिर्च और प्याज का जो टुकड़ा है वो नहीं भूल सकते, इसके साथ और टेस्टी लगता है और ज़ीरा राइस तो है ही। इसी तरीके से बने रहिए Epicure tales के साथ। Thank you for watching, bye bye, take care and stay connected.